नमस्कार, मैं हूं राहुल तिवारी और आप देखना शुरू कर चुके हैं Arth Parkash TV. अभिनेता Sushant Singh Rajput की खुदकुशी के केस की जांच अब CBI करेगी। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले की में रिया चक्रवर्ती की याचिका को खारिज कर दिया है। अब सवाल उठ रहा है कि क्या रिया चक्रवर्ती गिरफ्तार होंगी या नहीं। CBI पहले ही इस मामले में एफआईआर दर्ज कर चुकी है। सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले के बाद अब CBI की स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम मुंबई जाएगी। CBI की टीम मुंबई पहुंचकर पुलिस से इस केस से रिलेटेड सारी डायरी मांगेगी। इसके अलावा संदिग्ध गवाहों और बयान, फायरेंसिक रिपोर्ट और पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी CBI अपने कब्जे में लेगी। CBI की टीम Sushant Singh Rajput के उस फ्लैट में जाएगी जहां सुशांत सिंह ने खुदकुशी की थी। वो क्राइम सीन दोबारा से क्रिएट करेगी और उससे रिलेटेड Sushant Singh Rajput की फांसी के उस समय जो लोग मौजूद थे उनके बयान भी लेगी। और रिया चक्रवर्ती और उनके भाई शाविक, उनके पिता इंद्रजीत और अन्य से पूछताछ भी शुरू करेगी। पूछताछ के बाद CBI इस बात का फैसला करेगी कि इनमें से किसी को गिरफ्तार करने की जरूरत है या नहीं। आपको बता दें कि रिया चक्रवर्ती ने शुरुआत में इस केस की मांग CBI जांच की की थी। इसके लिए उन्होंने सोशल मीडिया पर केंद्रीय गृह मंत्री amitshah को ट्वीट भी किया था। लेकिन पूरे केस में बिहार पुलिस की एंट्री के बाद रिया चक्रवर्ती ने इस मामले को CBI या फिर बिहार पुलिस को सौंपे जाने से इनकार कर दिया। सवाल उठता है, आखिर क्यों पलटी रिया? सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर करने के साथ ही रिया ने यह भी अपील की कि पटना में जो मामला दर्ज है उसे मुंबई ट्रांसफर कर दिया जाए। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने इस अपील को ठुकरा दिया और अब पटना में ही इस केस की जांच होगी। बता दें कि सुशांत के पिता ने पटना पुलिस में रिया और उनके भाई, पिता और मैनेजर के खिलाफ केस दर्ज करवाया था। इसमें सभी से पैसे लेन देन अर्थात मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में ईडी की घंटों पूछताछ भी चली थी। फिलहाल सुशांत के प्रियजन इस फैसले से बहुत खुश दिखाई दे रहे हैं, चाहे वो नीतीश कुमार हो, बिहार के डीजीपी गुप्तेश्वर पांडे, कंगना या सुशांत की बहन हो, सभी ने किसी न किसी तरीके से खुशी जताते हुए सोशल मीडिया और मीडिया के सामने आके सुशांत सिंह सुसाइड केस बिल्कुल आरुषि मर्डर केस के ट्रैक पर है, ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं। उस समय भी पुलिस पर आरोप लगे थे सबूत मिटाने और अब सुशांत सिंह केस में भी वैसा ही हो रहा है। देखना यह होगा कि क्या लास्ट में CBI की एंट्री होने पर इस केस में कुछ बचा है या नहीं। अब तक के लिए बस इतना ही, फिर लौटूंगा आपके लिए कुछ बड़ी खबरें लेकर। तब तक के लिए धन्यवाद।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।